Hello friends and students, today we are going to read about coral leaves or what are coral polyps. समंदर के अंदर basically क्या होता है, कुछ बहुत चोटे से, बहुत टाइनी से माइक्रो अर्गनिसम्स होते हैं, बहुत चोटे चोटे. और ये जो टाइनी माइक्रो अर्गनिसम्स होते हैं, ये हजारों, लाखों की संख्याओं में एक दूसरे के साथ रहते हैं. इट मींस ये रहते हैं ग्रुप्स में. आपने कई बार डिसकवर के देखा होगा, समंदर के अन्दर जब हम लोग देखते हैं, सी के अंदर. तो कुछ colorful से plants आप लोगों को नज़र आते हैं, कुछ colorful से animals आप लोगों को नज़र आते हैं, कुछ sea creatures हैं, तो यही tiny microorganisms जो हैं, उन्हीं से मिलके बनता है हमारा coral reefs, basically क्या है? coral क्या है? coral तो एक microorganism है, एक organism जो sea में पाये जाता है, और reef का मतलब होता है, rock, यानि कि कोई भी बड़ी सी चटान, यानि कि वो area जो पानी से उपर आपको उठावा देखता है, वो सारे का सारा coral reefs या coral polyps, polyps क्यों है? क्योंकि ये जिन tiny microorganisms के skin से बनता है, या जिनके skeleton से ये बनता है, उन skeleton को कहते हैं polyps, होता क्या है? कि, just suppose कीजिए, ये हमारा under the sea का एक वो है, ठीक है? और यहाँ पे colorful से कुछ प्रांड या कुछ microorganisms, छोटे मोटे ठीक है, और जैसे कच्वा होता है, कच्वे के जो उपर की shell होती है, हमारी, बहुत हाड होती है, वो बनी होती है, calcium bicarbonate की, ठीक है? तो ये जो calcium bicarbonate होता है, होता क्या है? ये जितने भी microorganisms होते हैं, ये सबी के सबी पानी के अंदर carbon dioxide के level को absorb करते हैं, इसलिए coral reefs बहुत important माने जाते हैं, ये उनको absorb करते हैं और secret करते है केल्शियुम बाइकार्बनीट और यह क्या होता है सपोस कीजिए यह एक माइक्र आर्गनिजम है वह डेड हो गया मर गया तो वह जाके नीचे जो हमारी माइक्र गया मर गया तो यह परेगा यह यह ज़ंग हो पहले लिया फिर कोई मर गया यह तogether हो सबसे जाता है क्योंकि क्याश्य उपनीट यह अब होता है और जब यह हमारा एरिया पाने के ऊपर हम लोगوں को नज़र आता है, 더 इसको हम लोग island کہہ دیتے ہیں और ये जो चटान जैसा ये बनता है ये होते हैं हमारे coral reefs coral reefs अक्सर हर सी में देखने को मिलते है फिर बिंके लिए 2-3 conditions है जो require होती है number 1 इनके लिए जो पानी होता है सी कहलwo fresh water होता है याने कि जहाँ पे carbon dioxide बहुत जादा ना हो इनके उभने के लिए ये चीज़े बहुत है, fresh water होना चाहिए, और warm water होना चाहिए थोड़ा सा, warm water, warm water temperature होता है 20 degree to 30 degree, और sea का ही पानी होता है, खारा पानी जो होता है, उसे में ये होते हैं, sea के water में ही, ना कि आपके river water में, sea के water में होंगे, और ये हमेशा ग्रुप में रहत और इनका साइज होता है जस्ट कुछ सेंटीमिटर से लेके और कुछ मतलब 50 या 100 इतने सेंटीमिटर तक के जो हमारे और अर्गनिजम है वो सारे के सारे जो है ये कॉरल रीफ्स में आती हैं तो कॉरल रीफ्स आपका यही है यानि की पाने के अंदर कुछ माइक्र ओर्गनिजम्स जो होते हैं कुछ टाइनी से बहुत छोटे से जब वो मरते हैं उन्हीं के जो डेड़ स्किन होती है उसके उपर बेर दूसरा कॉरल बनेगा उसके फिर वो भी मतलब यह ना जब मरते है तो एक दूसरे के साथ स्टिक रहते हैं एक दूसरे के साथ दूर दूर स्कैटर नहीं होती हैं तो इस वज़े से एक टाइम आता है बहुत से थाउजन्ट अफ यह के बाद जब यह एरिया जो है यह उपर उठके आ जाता है और इनी को हम लोग कहते हैं कॉरल रीव्स